नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने MannKiBaat से किया राष्ट्र का संबोधन। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक बार फिर से आज सुबह 11 बजे MannKiBaat कार्यक्रम से लोगों का संबोधन किया है। इस संबोधन की शुरुआत कारगिल विजय दिवस पर चर्चा करके उन्होंने की। उन्होंने कहा कि आज 26 जुलाई है, आज की तारीख बेहद ही विशेष है। आज कारगिल विजय दिवस है। इक्कीस साल पहले आज ही के दिन कारगिल के दौरान हमारे सेना ने भारत की जीत का झंडा फहराया था। जिन परिस्थितियों में यह हुआ था वो भारत कभी नहीं भूल सकता। पाकिस्तान ने बड़े बड़े मंसूबे पालकर भारत की भूमि हथियाने और अपने यहाँ चले आ रहे आंतरिक उठापटक से ध्यान भटकाने के लिए भारत के साथ यह दुस्साहस किया था, मगर हमारे सैनिकों ने पहाड़ों पर बैठे पाकिस्तानियों को धूल चटा दिया था। वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल क्षणों में से एक है। इसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Covid19 का जिक्र करते हुए कहा कि आज हमारे देश में रिकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बेहतर है। हमारे देश में Covid19 से जान गंवाने वालों की संख्या भी काफी कम है। मैं आपसे आग्रह करूंगा कि जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी लगे और उसे उतार देने का मन करे तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण याद कीजिएगा और नर्सों का स्मरण जरूर याद कीजिएगा। केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट अफेयर्स राज्य मंत्री AnuragSinghThakur ने भारत को बताया मोबाइल Manufacturing hub. केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट अफेयर्स राज्य मंत्री AnuragSinghThakur ने बीते दिन मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान भारत में बढ़ते विदेशी निवेश की तारीफ की है और साथ ही यह भी कहा है कि विदेशी कंपनियों द्वारा भारत पहली पसंद रखने के पीछे मोदी सरकार की नीतियों को जितना श्रेय दिया जाए उतना कम है। आज आलम यह है कि भारत में बढ़ते विदेशी निवेश के कारण भारत मोबाइल Manufacturing hub बनकर उभरा है। मोबाइल फोन आज बुनियादी जरूरत का रूप ले चुके हैं। यह सेक्टर लोगों के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए क्रियाशील है, बल्कि इसके माध्यम से लाखों लोगों को रोजगार भी मुहैया करवाया जा रहा है। उद्योग धंधों को बढ़ावा देने में मोदी सरकार की प्रतिभाशाली नीतियों का ही परिणाम है कि भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा Manufacturing hub बन गया है। भारत में वर्तमान समय में 300 से ज्यादा मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स का सेटअप उपलब्ध है। भगवान राम की Ayodhya वापसी पर मंदिर के Bhoomi Pujan को Diwali की तरह मनाने की तैयारी। प्रधानमंत्री Narendra Modi जल्द ही Ayodhya में होने वाले Bhoomi Pujan के लिए पहुंचने वाले हैं। इस मौके को Diwali के तर्ज पर बनाए जाने की तैयारी चल रही है। Diwali के मौके पर देश भर के मंदिरों और घरों में दिया और मोमबत्तियां जलाई जाती हैं। इस तर्ज पर अब राम मंदिर में भी Bhoomi Pujan के शुभ अवसर पर Diwali जैसा माहौल देखने को मिलेगा। आपको बता दें, राम मंदिर के निर्माण के लिए Bhoomi Pujan समारोह के मौके पर वर्षों के इंतजार के बाद भगवान राम की जन्मभूमि पर उनकी दोबारा से वापसी हो रही है। राम मंदिर के निर्माण से पहले ही और Bhoomi Pujan के दौरान Ayodhya में हर मंदिर और घर को दिया और मोमबत्तियों से रोशन करने की योजना है। ठीक वैसे ही जैसे 14 साल पहले जब भगवान राम वनवास के बाद Ayodhya लौटे थे। सिर्फ Ayodhya ही नहीं बल्कि सभी से अपील की जाएगी कि वो विशेष अवसर को चिन्हित करने के लिए शारीरिक दूरी की सावधानियों को सुनिश्चित करने के लिए अपने आसपास के घरों और धार्मिक स्थलों जैसे मंदिरों को रोशन करें। JEE Mains और UPSC परीक्षा 2020 के लिए खुली correction window. National testing agency ने JEE Mains और UPSC और एनटीए परीक्षा के लिए करेक्शन विंडो को एक बार फिर से खोल दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप जो भी परीक्षार्थी अपने एप्लीकेशन में किसी प्रकार का बदलाव करना चाहते हैं वो एनटीए की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर के ऐसा कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए सभी परीक्षार्थियों को N T A dot A C dot I N पर जाकर करेक्शन करवा सकते हैं। मिली जानकारी के अनुसार इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस तक छात्रों के पास यह विकल्प मौजूद रहेगा। ज्ञात हो, इस बार यह करेक्शन विंडो लगातार दूसरी बार खुला है। इससे पहले इस करेक्शन विंडो को चार जुलाई से बीस जुलाई तक खोला जा चुका है। आज कारगिल दिवस के मौके पर RajnathSingh ने जारी किया अपना बयान। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में ठीक आज ही के दिन कारगिल में हमारे देश की रक्षा करने के लिए कई वीर जवानों ने अपनी जान गंवा दी थी और तब से लेकर आज तक 26 जुलाई को कारगिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं कारगिल दिवस मौके पर रक्षा मंत्री RajnathSingh ने एक बार फिर से पाकिस्तान और चीन को कड़े शब्दों में अपना संदेश दिया है। RajnathSingh ने कहा कि भारत पहले कभी भी कोई पहल नहीं करता, लेकिन अगर किसी अन्य देश ने भारत के साथ गलत बर्ताव करने की कोशिश की तो मुंहतोड़ जवाब देने से भी भारत पीछे नहीं हटता है। वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा कि आज हम उन्नीस सौ निन्यानवे में हमारे देश की रक्षा करने वाले सशस्त्र बलों के साहस और दृढ़ संकल्प को याद करते हैं। उनकी वीरता पीढ़ियों को प्रेरित करती रहेगी। अपना विरोध प्रकट करने के लिए Raj Bhavan के बाहर उतरेगी कांग्रेस। राजस्थान में सत्तारूढ़ कांग्रेस और बीजेपी के बीच चल रहे रसाकसी के बीच कांग्रेस पार्टी ने एक ऑनलाइन विरोधाभास शुरू किया है, जिसके तहत पार्टी पूरे भारत में सभी राजभवनों के सामने विरोध कर रही है। कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल ने ऐलान किया है कि कांग्रेस रविवार को राष्ट्रव्यापी ऑनलाइन अभियान को आयोजित करने वाली है, जिसे लोकतंत्र के लिए आवाज उठाओ कहा जाएगा। वेणुगोपाल ने यह भी बताया कि यह अपने गंदे राजनीति खेल खेलने के निर्वाचन सरकार को भ्रमित करने और फिर संवैधानिक निकायों का दुरुपयोग करने के लिए भाजपा के निरंतर प्रयासों के खिलाफ होगा। आपको बता दें, जब से कांग्रेस नेता राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व के खिलाफ बगावत करते दिखाई दिए हैं, तब से सरकार की स्थिरता को लेकर सवाल उठाया जा रहा है। रेलवे ने बंद किया डाक संदेश वाहक सेवा। रेलवे ने अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे डाक संदेश वाहक व्यवस्था को बंद करने का निर्णय लिया है। उसकी मदद से अंग्रेजों के जमाने से गोपनीय दस्तावेजों को निजी या डाक संदेश वाहक के माध्यम से भेजा जाता था और उसमें रेलवे ने लोगों को निर्देश दिया है कि वे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संवाद करेंगे। मिली जानकारी के अनुसार रेलवे ने फैसला लिया है कि लागत कम करने के लिए उपाय के तहत यह फैसला सुनाया जा रहा है। रेलवे की तरफ से अलग अलग जारी किए गए पत्रों में कहा गया है कि यह लागत कम करने और बचत बढ़ाने के लिए उनकी इच्छा है कि अभी सभी संदेश वाहक ज्यादा संदेश वाहक की व्यवस्था को तुरंत रोका जाए। रेलवे पीएसयू और रेलवे बोर्ड की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी चर्चा करनी चाहिए। ज्ञात हो, डाक संदेशवाहक सामान्य तौर पर चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी होते हैं, जिन्हें रेलवे नेटवर्क के अंदर संवेदनशील प्रकृति की पहली दस्तावेज को ले जाने की अनुमति दी जाती है। IITKharagpur ने बनाया portable device. Covid19 के इस माहौल में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर ने शोधकर्ताओं के साथ मिलकर पोर्टेबल डायग्नोस्टिक उपकरण विकसित किया है, जो कि मात्र चार सौ रुपए की अनुमानित लागत पर 60 मिनट में Covid19 जांच पर रिपोर्ट दे देगी। IITKharagpur ने कहा है, इस पूरे नॉन इन्वेसिव जांच किट को बहुत ही कम लागत में लाभ के उपकरणों में एक विकल्प के रूप में उपयोग कर सकते हैं। यह एक portable device है। इतना ही नहीं, आगे यह भी बताया गया है कि इस नई तकनीक के परिणामों को एन ए का उपयोग करके आरटीपीसीआर मशीन से प्राप्त किए गए सभी मानक प्रयोगशाला नियंत्रण शक्ति से सत्यापन भी किया जा सकता है, जिसकी पुष्टि IITKharagpur के स्कूल ऑफ बायोसाइंस के सहायक प्रोफेसर अरमिंदर मंडल के एक बयान देकर की है। Speak up for democracy campaign के तहत Rahul Gandhi ने देशवासियों से की अपील। Congress की तरफ से शुरू किए गए स्पीक फॉर डेमोक्रेसी कैंपेन के तहत संविधान और लोकतंत्र को बचाने की पहल शुरू की गई है, जिसको लेकर Congress नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि आज देश की संविधान और लोकतंत्र का गला दबाया जा रहा है। मोदी सरकार लोकतांत्रिक प्रक्रिया से चुनकर आए सरकार को तोड़ने का काम कर रही है। विधायकों को खरीद फरोख्त कर सरकार को अस्थिर करने का काम किया जा रहा है। इतना ही नहीं, रणदीप सुरजेवाला ने भी इस कैंपेन के तहत ट्वीट कर कहा कि पहले मध्य प्रदेश में अब राजस्थान में प्रजातंत्र का गला दबाया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ Congress नेता Rahul Gandhi ने भी इस कैंपेन के तहत अपना आधिकारिक बयान जारी करते हुए साफ तौर पर कहा है कि सभी लोगों को वर्तमान समय में एकजुट होकर लोकतंत्र की रक्षा के लिए आवाज उठाए जाने की जरूरत है। असम और Bihar में बाढ़ दिखा रहा है अपना रौद्र रूप। लगातार हो रही बारिश और आसपास के इलाकों में छोड़े जा रहे पानी की वजह से असम और Bihar पूरी तरीके से डूबने की कगार पर पहुंच गए हैं। असम और Bihar में बाढ़ की स्थिति लगातार खराब होती जा रही है। बाढ़ प्रभावित इलाकों में लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। दोनों ही राज्यों में लगभग छत्तीस लाख लोग बाढ़ से प्रभावित है। असम में बाढ़ की वजह से जान गंवाने वालों की संख्या एक सौ तेईस पर पहुंच गई है। वहीं Bihar में अब तक बाढ़ से दस लोगों की जान जा चुकी है। बाढ़ संबंधी हालात को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने असम के मुख्यमंत्री और Bihar के मुख्यमंत्री से बातचीत की और केंद्र सरकार की तरफ से हर संभव मदद मुहैया करवाए जाने का आश्वासन भी दिया है। Supreme Court ने आईफोन आईपैड के लिए लॉन्च किया नया ऐप। भारत के मुख्य न्यायाधीश ए एस बोबड़े ने आईओएस उपयोगकर्ताओं के लिए Supreme Court ऐप जारी किया है। इसके जरिए आईपैड और आईफोन पर कोर्ट के निर्णय देने का आदेश और मामलों की जानकारी कहीं भी और कभी भी आसानी से ली जा सकती है। शीर्ष अदालत पहले से ही एंड्रॉइड ऐप के लिए इसको लॉन्च कर चुका है। आईओएस यूजर पांच क्षेत्रीय भाषा हिंदी, मराठी, तमिल, तेलुगु और कन्नड़ में ही इसके अपने पसंदीदा भाषा को चुनकर Supreme Court के फैसले और हर कदम की जानकारी ले सकते हैं। ऐप को Supreme Court की वेबसाइट पर एक लिंक से डाउनलोड किया जा सकता है। साथ ही यह ऐप मुफ्त है। वहीं Supreme Court की तरफ से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि आईओएस ऐप पर खोजे विकल्प में मामलों की स्थिति, दैनिक आदेश, निर्णय, नवीनतम अपडेट, कार्यालय रिपोर्ट, परिपत्र, नियम, डिस्प्ले बोर्ड सिस्टम शामिल है। ऐप में वर्नाकुलर भाषाओं में नियमों के साथ साथ खोजे गए मामलों की वर्तमान स्थिति देखी जा सकती है। उद्धव ठाकरे ने सभी दलों को सख्त लहजे में दी दो टूक नसीहत। राजस्थान में Congress की सरकार परेशानियों से घिरी नजर आ रही है। वहीं महाराष्ट्र में भी सरकार को गिराने की साजिश पर राज्य के मुख्यमंत्री शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने तीखे शब्दों में दो टूक सभी को नसीहत दे दी है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे का कहना है कि जिस किसी को मेरी सरकार गिराने का शौक है वो जरूर आए, फिर देखता हूं। वहीं ठाकरे ने कहा है कि इंतजार किसका है, सरकार गिराओ। अब सरकार तीन पहियों वाली है, वह गरीबों का वाहन है, लेकिन स्टीयरिंग मेरे हाथ में है। मैं शिवसेना के मुखपत्र सामना के एक इंटरव्यू में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ठाकरे ने कहा है कि बुलेट ट्रेन या रिक्शा में से किसी में चुनाव करना पड़े तो मैं रिक्शा ही चुन लूंगा। मैं गरीबों के साथ खड़ा रहूंगा, मैं अपनी भूमिका बदलता नहीं हूं। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि कोई ऐसी सोच ना बनाए क्योंकि अब मैं मुख्यमंत्री बन गया हूं।
श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगकारा ने सौरव गांगुली का किया समर्थन। क्रिकेट साउथ अफ्रीका के डायरेक्टर ग्रीम स्मिथ के बाद श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगकारा ने सौरव गांगुली को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का अगला चेयरमैन बनाने का समर्थन किया है। सरकार ने गांगुली की तारीफ करते हुए कहा है कि उन्हें क्रिकेट की गहरी समझ है और वे इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए सबसे ठीक है। वो इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए सबसे ठीक इंसान होंगे। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान यह भी कहा कि बीसीसीआई अध्यक्ष इंटरनेशनल क्रिकेट को आगे ले जाने के लिए सबसे ठीक आदमी है, क्योंकि वो खेल को समझते हैं। मैं खुद भी गांगुली का बहुत बड़ा फैन रह चुका हूँ और उनका मानना है कि बीसीसीआई अध्यक्ष हमेशा खेल की बेहतरी ही चाहते हैं और गांगुली हैं जो क्रिकेट में महत्वपूर्ण परिवर्तन ला सकते हैं। अमिताभ बच्चन का दिल जीता एक लड़की के टैलेंट ने। अमिताभ बच्चन Covid19 के चलते मुंबई के अस्पताल में पिछले कई दिनों से इलाजरत हैं, जहां उनका इलाज लगातार जारी है। अस्पताल में भर्ती होने के बावजूद अमिताभ बच्चन सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव नजर आते हैं। हर दिन वो अपनी हेल्थ अपडेट देने के साथ साथ अपने फॉलोअर्स के लिए कुछ न कुछ बेहतरीन संदेश भी जरूर भेजते हैं, जिसे फॉलोअर्स भी काफी ज्यादा पसंद करते हैं। वहीं अब अमिताभ बच्चन को एक लड़की का टैलेंट काफी ज्यादा प्रभावित कर रहा है, जिसके तहत उन्होंने उसके वीडियो को अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए लिखा है कि यह बहुत बड़ी बात है कि यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर शेयर भी हो रहा है और इसकी लोकप्रियता देखने लायक है। अमिताभ बच्चन वीडियो शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है कि मेरे एक करीबी दोस्त ने मुझे एक वीडियो भेजा है, मैं नहीं जानता कि यह कौन है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि लड़की तुम्हारे पास बहुत स्पेशल टैलेंट है, भगवान तुम पर कृपा बनाए रखे, अच्छा काम करते रहना। कोविड नाइन्टीन के दौर में लाइव स्ट्रीमिंग सेक्टर में हुई दोगुनी बढ़ोतरी। कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में जहां सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना अनिवार्य माना गया है, वहीं अब लाइव स्ट्रीमिंग सेक्टर में दोगुनी बढ़ोतरी देखी गई है, क्योंकि ज्यादातर लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। ऐसे में ज्यादातर लोग खुद को एंटरटेन करने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग सर्विसेज का सहारा ले रहे हैं। हालांकि लाइव स्ट्रीमिंग सर्विसेज के विस्तार का दायरा कोविड नाइन्टीन के बाद भी जारी रहेगा। ऐसे में साल दो हज़ार सत्ताईस तक लाइव स्ट्रीमिंग मार्केट में करीब एक सौ चौरासी दशमलव तीन बिलियन डॉलर के होने की उम्मीद जताई गई है। लाइव स्ट्रीमिंग के ग्रोथ को लेकर यह खुलासा फाइनेंसिंग सर्विसेज कंपनी पायोनियर की द स्टेट ग्लोबल स्ट्रीमिंग दो हज़ार बीस के सर्वे में किया गया है। इतना ही नहीं, एक दूसरी रिसर्च के ग्रैंड व्यू के मुताबिक साल दो हज़ार उन्नीस तक लाइव स्ट्रीमिंग का कारोबार बयालीस दशमलव छह नौ बिलियन डॉलर पर पहुंच जाएगा, मगर अब लाइव स्ट्रीमिंग सेक्टर में पैंतालीस फीसदी के हिसाब से ग्रोथ दर्ज की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार वर्क फ्रॉम होम ट्रेंड का पालन कोविड नाइन्टीन की परिस्थिति के बाद भी करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।